तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैंने BNB, Ethereum, BTC और ICP को रिकवर किया है। अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए आपने आसानी के साथ इसमें जो पॉइंट दिखे हैं उसमें आसानी के साथ एक हेल्थी एंट्री ले सकते हैं। अगर आप फुल वीडियो को वॉच करते हैं, पॉइंट आपने देख लेने हैं, वीडियो को स्किप नहीं करना आपने, लेकिन वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है अगर आपको अच्छी एंट्री लेनी है, ठीक है। तो किस किस पॉइंट के ऊपर आप किस तरीके से एंट्री ले सकते हैं, ICP, BNB और आल्ट कॉइन वैसे भी BTC के ऊपर ही काम करेंगे, ठीक है। लेकिन एंट्री का सही वक्त है वो जो इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। आपने वीडियो को लाइक कर देना है और वीडियो को अच्छे तरीके से देख लेना है, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों BTC का मैंने फोर आवर का टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर आप इसके टारगेट वगैरह जो कि कल सेलेक्ट किए थे वैसे ही काम कर रहे हैं। थोड़ा सा इस इसने करेक्शन ली थी यहाँ पर नीचे आने की, मतलब कि ब्रेकआउट कर रहा था, लेकिन उससे ज़्यादा नीचे बुलिश नहीं हुआ, ठीक है, बेरिश नहीं हुआ। तो अभी अगर बात करें तो कैंडल स्टिक से ये तो लग रहा है कि ये ऊपर रिटेस्ट करके आएगी थर्टी एट थाउजेंड को, लेकिन इसके लिए थोड़ी सी हैवी किस्म की कोई वो जो न्यूज़ मिलेगी तब ये रीटेस्ट कर सकेगा थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड को, ठीक है। आ, लेकिन अगर कोई इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करना आ, करने लग जाते हैं, क्योंकि आगे न्यूज़ भी कल से मतलब कि वो वायरल हो रही है कि तीन सौ इक्यावन मिलियन की जो कि चोरी हो चुकी है एथेरियम से, एथेरियम और सोलाना ब्लॉकचेन से, तो उससे मार्केट में पैनिक क्रिएट होनी थी, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं हुई। तो अभी अगर ये इस पॉइंट को अगर क्रॉस कर जाता है BTC तकरीबन थर्टी सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड के अबव चला जाता है, तो फिर ये थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड के पास चला जाएगा। अगर इससे भी इसको भी ब्रेक आउट करता है इस रेजिस्टेंस को थर्टी एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड जो रेजिस्टेंस है इसको अगर ब्रेक करता है तो फिर थर्टी नाइन थाउजेंड और टू हंड्रेड फिफ्टी के करीब चला जाएगा। अगर इसको भी इस रेजिस्टेंस को अगर पावर से ब्रेक करता है तो फिर वह ये फोर्टी थाउजेंड के करीब जा सकता है, जो कि अभी इस तरह होना नामुमकिन सा लग रहा है, क्योंकि कोई ऐसी न्यूज़ वगैरह भी नहीं आ रही। ऊपर से जो ये जो तीन सौ मतलब साढ़े तीन सौ के साढ़े तीन सौ मिलियन के करीब चोरी हो चुकी है, ठीक है। हैकर्स ने हैक किया है, अपना ही कॉइन बनाया सोलाना बेस के ऊपर, ठीक है। तो सोलाना जो कि एक अच्छा प्रोजेक्ट है, लेकिन फिर भी वो उससे कोई ऐसा वैसी न्यूज़ आती रहती हैं। तो खैर फ्रेंड्स, अगर ये ऊपर नहीं जाता, अगर इतनी पावर नहीं लेता, तो फिर ये बैक जो कल वाली सूरत हाल थी जो कि मैंने पहले भी बताई थी, इसको रीटेस्ट करता रहेगा, ठीक है, बार बार। तो थर्टी सिक्स थाउजेंड यहाँ पर बहुत सारे बाई आर्डर लगे हुए हैं, तो इसके ऊपर फिर से रिवर्स हो जाती है। अगर वो आ, मतलब कि बायर कम हो जाते हैं तो फिर ये करेक्शन लेगी यहाँ से थोड़ी सी और मार्केट जो कि thirty five thousand seven hundred और थर्टी फाइव के करीब आ सकती है। अगर इसके ऊपर भी अगर ये स्टेबल नहीं रहती तो फिर ये थर्टी फाइव थाउजेंड के करीब आ जाएगी और इससे भी अगर नीचे आएगी, मतलब कि कोई होमर न्यूज़ वगैरह आ जाती है होमर, तो फिर ये मार्केट ज़्यादा नीचे आ सकती है, ठीक है, थर्टी फोर थाउजेंड के करीब या थर्टी थ्री थाउजेंड के करीब। अलबत्ता अभी मार्केट के पैनिक क्रिएट की हुई है कि ना ही यहाँ पर कोई सेल लग सकती है, ना ही यहाँ पर कोई बाई आर्डर लगा सकते हैं, ठीक है। तो खैर फ्रेंड्स, अभी जो कि BTC की मैंने बताई है, इसके बाद इथेरियम वगैरह की भी बता देता हूँ, BNB और ICP की प्रेडिक्शन करनी थी कि वो किस तरीके से काम करेगा। तो अगर आपने आर्डर वगैरह लगाना है लेकिन सपोर्ट ट्रेडिंग करें, सिर्फ जो मार्केट की सूरत हाल है वो स्पॉट ट्रेडिंग, फ्यूचर ट्रेडिंग का तो वैसे ही नहीं मैं कह रहा, सिर्फ और सिर्फ आपने स्पॉट ट्रेडिंग करनी है, ताकि अगर मार्केट किसी कोई पैनिक पैनिक आर्डर लग जाता है आपका तो मार्केट का रिकवर होने का तक आप वेट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मार्केट नीचे चली जाए और आपको लॉस हो जाए। अगर स्पॉट ट्रेडिंग करते हैं तो मार्केट नीचे भी चल जाए चली जाए तो थोड़ा सा बहुत पैनिक वगैरह होता है, तो उसके बाद रिकवरी के बाद मतलब कि उसका लॉस रिकवर हो जाता है। तो खैर फ्रेंड्स, अभी आपको मैं इथेरियम के चार्ट पर ले जाता हूँ और उसके बारे में बता देता हूँ कि इथेरियम किस तरीके से काम करेगा। तो फ्रेंड्स, मैंने इथेरियम का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है, ठीक है। इथेरियम की अगर सूरत हाल देखी जाए तो इसमें कोई ऐसी पैनिक वगैरह नज़र नहीं आई जो कि जो कि हैकर्स ने हैक की है तीन सौ इक्यावन मिलियन डॉलर के इथेरियम। उसके बाद में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं बनी। अलबत्ता मे बी वो आने वाले वक्त में इनको सेल करे, अलबत्ता वो सेल भी कर दें तो इतनी ज़्यादा करेक्शन नहीं आएगी मार्केट में, ठीक है। तो इसलिए अगर वो न्यूज़ आपने सुनी है तो इसमें इतना ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि थोड़ा बहुत करेक्शन लेती है तो फिर अगर सेलर से ज़्यादा पैनिक क्रिएट कर देते हैं तो फिर मार्केट थोड़े से क्रैश करेगी। अगर उसी वजह से अगर क्रैश करती है मार्केट तो फिर ये जो सूरत हाल है इसके ऊपर अगर मार्केट चल रही है तो फिर twenty five thousand twenty five hundred के करीब चली जाएगी, ठीक है। अगर इसको करेक्शन करती है तो फिर twenty two thousand twenty two hundred thirty six के ऊपर अपने आ, मतलब कि स्टेबल रहेगी। अगर इसको भी ब्रेक करे जो कि इतने मतलब कि ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, अगर इसको भी ब्रेक करती है तो फिर मार्केट जो कि टू थाउजेंड और ये जो जोन है इसके अंदर अगर इंटर हो जाती है तो फिर आ, मतलब कि मार्केट को थोड़ा सा इसमें इस इसी जोन से ये रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगी और बुलिश बेरिश सॉरी बुलिश मतलब बुल रन हो जाएगी और मार्केट में इन्वेस्टर आना स्टार्ट हो जाएंगे और मार्केट अपना बूम दिखाना शुरू कर देगी। अलबत्ता फ्रेंड्स अगर बात करें अभी तो अगर ये इस पॉइंट को अगर क्रॉस कर जाती है जिसके ऊपर ये मार्क लगा हुआ है।
फ्रेंड्स अगर ये ट्वेंटी ट्वेंटी सी ट्वेंटी सेवन को ब्रेक करती है तो मार्केट जो कि जाएगी अब ट्वेंटी एट हंड्रेड के करीब चली जाएगी, ठीक है। ट्वेंटी सेवन हंड्रेड और फिफ्टी को अगर ब्रेक कर जाती है, इस जोन से निकलती है, तो फिर मार्केट ट्वेंटी एट हंड्रेड के करीब चली जाएगी। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करती है तो फिर मार्केट सीधी तीन हज़ार के करीब चली जाएगी, ठीक है, थ्री थाउजेंड डॉलर के करीब जा सकती है। अगर ट्वेंटी सेवन को इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करती हुई अगर ट्वेंटी एट हंड्रेड के करीब चली जाएगी तो उसके बाद अगर इसको रिटेस्ट करके बैक ना आ जाए, थोड़ा सा इसमें करेक्शन होती है, मतलब कि इसको रेजिस्टेंस को ब्रेक करती है थोड़ा सा, मतलब कि दस पंद्रह या बीस के ऊपर चली जाए, मतलब कि अट्ठाईस सौ बीस तीस के ऊपर चली जाए, तो फिर ये मार्केट है कि जो कि तीन हंड्रेड डॉलर के सॉरी तीन थाउजेंड डॉलर जो कि थ्री थाउजेंड डॉलर बनते हैं, तीन हज़ार, तो उसको ये रिटेस्ट करेगी। तो अगर ऐसा होता है तीन हंड्रेड डॉलर को रिटेस्ट करेगी तो फिर ये नेक्स्ट जोन बन जाएगा इसका थर्टी वन हंड्रेड डॉलर का, थर्टी टू हंड्रेड डॉलर का, उस जोन में ये मार्क करेगी, ठीक है। तो अगर इसमें फ्रेंड्स पैनिक रेट होता है तो फिर ये मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा twenty five twenty two hundred से लेकर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के अराउंड बाउंड वर्क करती हुई आपको दिखेगी। तो अगर आप लोगों ने इसमें बाय आर्डर लगाना है तो आपने वेट करना है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का, तब आप इसमें अच्छा एक कर सकते हैं। या फिर वेट करें इसका कि ये मार्केट जैसे ही ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड के करीब आए तब भी आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, ठीक है, जो कि नॉर्मल पैनिक के अंदर वो आर्डर लग सकता है, ठीक है। लेकिन आपने ज़्यादा पैनिक होकर आर्डर नहीं लगाना, और आर्डर लगाते वक्त इस बात का भी आपने ख्याल करना है कि अगर पैनिक होना है तो फिर आप स्मॉल जो छोटे कॉइन्स हैं उनकी तरफ आप रुजू करें, बड़े कॉइन्स की तरफ आप ना आएँ, ठीक है। तो अगर आप बर्दाश्त कर सकते हैं किसी चीज़ को, फिर आप मतलब कि कुछ वे वक्त के साथ साथ मार्केट अगर नीचे आ जाती है तो फिर अगर उसको रिकवर होने में कुछ देर लगती है तो फिर आप एंट्री वगैरह ले लिया करें, अगर पैनिक वगैरह नहीं तो फिर आप वेट किया करें, मार्केट जैसे नीचे आए तब आप एंट्री वगैरह लिया करें, ठीक है। तो अभी मैं आपको BNB की सूरत हाल बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स जल्दी से मैंने BNB का चार्ट ओपन कर लिया है। तो ये भी एक आ, ऐसी मार्केट में है, तीन सौ तीन सौ इकहत्तर डॉलर पे अभी मौजूद है, इसकी प्राइस चल रही है। अगर इसको ब्रेक करता है फ्रेंड्स अगर ये करता है तीन सौ अस्सी <clears throat> को ब्रेक करता है तो फिर ये सीधा तीन सौ चौरासी और तीन सौ छियानवे के करीब चला जाएगा, ठीक है। तीन सौ चौरासी और जो रेजिस्टेंस है इसको अगर ये ब्रेक कर लेता है आसानी के साथ ये तीन सौ और चार सौ डॉलर के करीब चला जाएगा। अगर इसको भी ब्रेक करता है तो ये फिर चार सौ ग्यारह डॉलर के करीब ज़रूर जाएगा, ठीक है। अगर मार्केट में पैनिक क्रिएट हो जाता है तो ये फिर इसी तरीके से मार्केट नीचे आती हुई तीन सौ, जो कि यहाँ तक आसानी के साथ आ सकता है तीन सौ तिरसठ के करीब, जो कि कल की प्राइस चल रही थी इसकी डिटेल एक मामूल के साथ वहीं पर आ जाएगा। तो अगर इसको भी ये मतलब कि मज़ीद पैनिक वगैरह क्रिएट होता है, कोई न्यूज़ बैड आ जाती है, तो फिर ये तीन सौ पचपन से तीन सौ सत्तावन डॉलर के करीब आ जाएगा। अगर इसको मतलब कि इसी से रिजेक्शन रिजेक्शन मिलती है तो ये फिर तीन सौ चौरासी तीन सौ पचहत्तर के करीब फिर से रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि तीन सौ पचहत्तर और तीन सौ अस्सी के करीब आ जाएगा। अगर ये तीन सौ पचास के करीब, अगर तीन सौ पचास या पचपन या सत्तावन के करीब अगर आप एंट्री लेते हैं तो ये एक बेस्ट है आपको एक दो दिन के लिए, एक मतलब कि डेली अर्निंग के लिए ये एक बेस्ट एंट्री होगी तीन सौ पचपन या तीन सौ साठ के करीब, ठीक है। तो अगर इसको भी अगर मार्केट क्रैश करती है, मतलब कि इसको भी ब्रेकआउट करती है, तो फिर तीन सौ तरतालीस इसके ऊपर ये अपना मामूल बनाएगी मार्केट। अगर इसको भी ब्रेक करती है, जो कि बहुत ज़्यादा BTC की डोमिनेंस में अगर कोई फ़र्क पड़ता है तो मतलब कि बहुत ज़्यादा फेयर फेयर आ जाती है मार्केट के अंदर मार्केट के अंदर, तो फिर ये जो जोन है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये तीन सौ और तीन सौ तीस के करीब मार्केट काम करेगी, ठीक है। अगर यहाँ पर आ जाती है मार्केट तो यहीं पर इसको बहुत ज़्यादा जो कि इन्वेस्टर मिलेंगे BNB को, और ये मार्केट बूम करती हुई वापस अपनी रिकवरी की तरफ रवाना हो जाएगी। तो अलबत्ता अगर आपने आर्डर लगाना है तो आपने थोड़ा सा पैनिक नहीं होना, आपने थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पर यहाँ पर भी आप इसका वेट कर सकते हैं मार्केट का कि तीन सौ तीन सौ तकरीबन तीन सौ छिहत्तर के करीब, मतलब थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स के करीब। अगर इसको मतलब कि ये जो ये जो लाइन नज़र आ रही है इसके ऊपर अगर ये चली जाती है मार्केट तो आप इसके अंदर बाय आर्डर लगा सकते हैं, जो कि तीन सौ अस्सी तीन सौ चौरासी के करीब मार्केट आसानी के साथ चली जाएगी। अगर बिल्कुल पैनिक के बगैर आप आर्डर लगाना चाहते हैं तो फिर मार्केट का इंतज़ार करें, आप तीन सौ साठ के करीब तीन सौ बासठ के करीब आर्डर लगा सकते हैं, ठीक है। तो अभी ICP की बात कर लें, क्योंकि ICP के अंदर बहुत सारे लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं, तो उसके बारे में देख लेते हैं कि उसकी प्राइस कहाँ तक जाने वाली है।
तो फ्रेंड्स मैंने ICP को ओपन कर लिया है, Internet Computer Program. तो यहाँ पर देखें कि ये एक ऐसे जोन के ऊपर है, अगर इसके अंदर आप अभी एंट्री लेना चाहते हैं तो फिर थोड़ा सा अगर नीचे मार्केट आ जाती है ट्वेंटी के करीब तो फिर आपने पैनिक नहीं होना, ये एक दो दिन के अंदर रिकवर हो जाएगी। और अगर ये अच्छी रिकवरी करती है तो फिर ये मार्केट जाएगी, मतलब कि साढ़े बाईस डॉलर के करीब चली जाएगी, ठीक है, twenty two point forty six dollar के करीब जाएगी। अगर ये मज़ीद इसमें इन्वेस्टर वगैरह में आ जाते हैं तो फिर ये twenty four point thirty nine thirty four thirty four या फिर थर्टी फाइव फोर्टी के करीब ये चली जाएगी, मतलब कि ये पच्चीस डॉलर के करीब मज़ीद इसमें अगर इन्वेस्टर वगैरह आ जाते हैं, वो आने हैं तकरीबन एक दो दिन के अंदर इसमें इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर जाते हैं तो फिर ये इसके अंदर एक अच्छा बूम आ जाएगा, जो कि इसने जो प्रीवियस वीक के अंदर इसने अपनी कुव्वत को खोया है वो रिकवर कर लेगी, मतलब कि थर्टी डॉलर थर्टी फाइव डॉलर इसके करीब आ सकती है मार्केट। लेकिन अभी अगर इसकी बात करें तो ये एक ही जोन के अंदर आठ दस दिन से एक ही जोन के अंदर काम कर रही है। वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बीस से बाईस डॉलर बीस से बाईस डॉलर इसके अंदर ही काम कर रही है, ठीक है। तो अगर आप इसमें अभी एंट्री लेना चाहते हैं तो फिर आप ट्वेंटी डॉलर का वेट करें, जैसे ही ट्वेंटी डॉलर हो जाए तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। अगर इसको ये ब्रेक करती है ट्वेंटी को तो ये फिर मार्केट जाएगी ट्वेंटी एटीन डॉलर और सिक्सटी के ऊपर आपकी एक बेस्ट एंट्री हो सकती है, ठीक है। तो जिस कॉइन के अंदर भी आपने एंट्री लेनी है आप फिफ्टी परसेंट लगा दिया करें, अगर आपने पैनिक आर्डर लगाना है फिफ्टी परसेंट लगा दिया करें, ठीक है। अगर वो मज़ीद नीचे क्रैश करती है, किसी मतलब पॉइंट को ब्रेकआउट करती है, तो फिर आप उसमें फिर ट्वेंटी परसेंट आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी की बात करें तो ये अगर करेक्शन लेती है, ICP करेक्शन लेता है तो फिर ये एटीन डॉलर के करीब चला जाएगा, एटीन डॉलर और सिक्सटी सेंट के करीब। तो इसमें एक बेस्ट जो कि हेल्थी एंट्री होगी आपकी। तो उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप इसको देखें कि ये अगर मज़ीद करेक्शन करती है तो कितनी तक कर सकती है, तो फ्रेंड्स अगर बहुत ज़्यादा उम्र वगैरह आ जाते हैं तो फिर ये मार्केट जा सकती है सिक्सटीन डॉलर के करीब, सिक्स फोर्टीन डॉलर से सिक्सटीन डॉलर के करीब। इससे मार्केट जो कि रिकवर होना स्टार्ट हो जाएगी, फिर ऊपर जाना स्टार्ट कर देगी, ठीक है, अपने पंप होने स्टार्ट कर देगी और मार्केट में अच्छा खासा बूम देखने को मिलेगा अगर मज़ीद मार्केट नीचे आ जाती है, और क्योंकि इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। तो अभी पैनिक है और फेयर बहुत ज़्यादा है मार्केट के अंदर। ऊपर से ये जो तीन सौ इक्यावन मिलियन डॉलर की चोरी हुई है, उससे जो बिगनर्स हैं, छोटे छोटे इन्वेस्टर्स हैं जिनकी बहुत ज़्यादा अमाउंट बन जाती है छोटे छोटे इन्वेस्टर से, तो वो उनके अंदर बहुत ज़्यादा फेयर है, ठीक है। अगर वो मज़ीद मार्केट नीचे आ जाती तो फिर वो इन्वेस्ट करना करने स्टार्ट कर देंगे और बहुत ज़्यादा बूम देखने को मिलेगा। अलबत्ता इसके साथ साथ जो यूएस की इंटरेस्ट रेट का न्यूज़ का जब तक इंतज़ार रहेगा मार्केट वैसे भी पैनिक का शिकार रहेगी, ठीक है। और इन्वेस्टर्स जो कि फेयर का शिकार रहेंगे। और मैं ऑर्डर अगर आप हेल्थी एंट्री वगैरह लेना चाहेंगे तो फिर उसमें भी पैनिक होगी। तो खैर वो मार्च तक ऐसी मार्केट काम करेगी, तब तक आप इस तरीके से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के ऊपर काम करें, लेकिन वो भी स्पॉट ट्रेडिंग के ऊपर, ना कि आप फ्यूचर ट्रेडिंग करें। फ्यूचर ट्रेडिंग से ये होगा कि आपको बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर करना चाहते हैं आप अपने बिहाफ पे कर सकते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग, लेकिन स्पॉट ट्रेडिंग का ये होता है कि अगर कोई पॉइंट एक दो क्रैश हो जाते हैं तो मज़ीद उसको रिकवर होने में एक दो दिन लग जाते हैं, तो लेकिन आपको लॉस ज़्यादा नहीं होता, ठीक है, क्योंकि लॉस तो कोई भी नहीं होता, कॉइन्स आपके रिकवर हो जाते हैं, ठीक है। जितने कॉइन्स होते हैं वो उतने ही रहते हैं, भले वो एक डॉलर के ऊपर ही चले जाएँ। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप इसमें एंट्री ले सकते हैं।
जो कि बेस्ट पॉइंट है। अगर आपको समझ नहीं भी लगती तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ग्रीन है ये इसके रेजिस्टेंस लेवल है, इन इनको अगर ब्रेक करती जाएगी ये आगे वाले रेजिस्टेंस के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। इसको ब्रेक करती है तो फिर ये इस रेजिस्टेंस को टच करेगा। तो अगर ये ये जो रेड कलर का है, ठीक है, इस पॉइंट को अगर ये ब्रेक कर देती है उन्नीस डॉलर, साढ़े उन्नीस डॉलर के ऊपर आ जाती है तो फिर ये आसानी के साथ एटीन डॉलर के करीब आ जाएगी मार्केट। और यहाँ से ये तकरीबन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसकी, ठीक है। अगर इसको भी ब्रेक कर देती है तो मोस्ट स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट है इसकी वो सिक्सटी फोर्टीन से ट्वेंटी सॉरी फोर्टीन से सिक्सटीन डॉलर है, ठीक है। आई होप कि फ्रेंड्स आपको समझ लगी होगी। और अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो मज़ीद हेल्थी एंट्री लेना चाहते हैं, जो पॉइंट बताए हैं आप उसको फॉलो करें और आप अच्छी खासी और स्मार्ट अर्निंग कर सकेंगे, ठीक है। तो ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, अगर मज़ीद कॉइन्स के हवाले से जानना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।